चांगरू की मदर उसे बताती है कि कंसर्ट झाओये तुबायु के लिए ब्राइड ढूंढ रही है और यही सही मौका है, क्योंकि अब उनका जन्मदिन भी आ रहा है। इसीलिए चांगरू अब तुबायु से इस बारे में बात करने आती है, जहां वो उसे वही रिपोर्ट छुपाते हुए देखती है और उनकी बातों से उसे भी अब पता चल जाता है कि Weiyoung ही लायंग princess है। चांगले भी यहाँ तुबाजुन के लिए झूठा कंसर्न दिखाते हुए महल आती है और जानबूझकर वो कंसर्ट की मेड के सामने हंटिंग वाले दिन की बातें करती है, जहां पर ली चांगले ने तुबाजुन को बचाया था, जिससे कि वो इनडायरेक्टली ये बात कंसर्ट तक पहुंचा सके। और होता भी बिल्कुल वैसा ही है, कंसर्ट तक भी ये बात पहुंच ही जाती है। तुबाजुन भी यहाँ Weiyoung से कहता है कि वो किंग से उसके और उसके लाइंग स्टेट के लिए फेवर मांगेगा, जिसके बाद वो उससे शादी कर उसकी माँ और वो दोनों भी ये कंट्री छोड़ महल से दूर अपनी एक नॉर्मल लाइफ जिएंगे। मिंडे को भी अपने सबॉर्डिनेट से Weiyoung का पता चल जाता है, इसीलिए वो उसे लेने आता है, जहाँ वो इन दोनों को साथ में देख आगे आने की हिम्मत नहीं करता और वहीं से ही भाग जाता है, जिसे जाते हुए राजकुमारी भी देख लेती है। जैसे ही वो तुबाजुन और Weiyoung को सही सलामत देखती है, वो भी मिंडे के पीछे भागती है। मिंडे जो कि तुबाजुन और Weiyoung दोनों को साथ में देख थोड़ा अपसेट था, मगर राजकुमारी उसे संभालती है। जुन ताओ भी दोनों को ढूंढकर उन तक पहुंच ही जाती है, जिसके बाद वो लोग वापस घर आते हैं। राजा तुबाजुन की शादी की बात करते हैं। कंसर्ट इसके लिए चांगले का नाम लेती है, मगर तुबाजुन इसके लिए मना कर देता है क्योंकि वो Weiyoung को पसंद करता है। राजा को भी इससे कोई आपत्ति नहीं थी, मगर कंसर्ट इसके लिए मना कर देती है क्योंकि भले ही Weiyoung मिनिस्टर ली की डॉटर ही क्यों ना हो, लेकिन वो है तो एक सर्वेंट की ही बेटी, इसीलिए कंसर्ट मानती नहीं। Weiyoung भी जो कि घर वापस आ चुकी थी, सभी उसके पास ही थे। चांगरू भी अपना अच्छाई का नाटक जारी रखती है। अब प्रॉमिस के हिसाब से मिंडे को वापस जाना था, जिस वजह से वो भी टेंशन में था, इसीलिए वो Weiyoung से मिलता है और उसका हेयर पिन भी ले लेता है उसकी याद के तौर पर। वो उससे बातों ही बातों में यही पूछता है कि अगर एक दिन अचानक वो डिसअपियर हो गया तो क्या Weiyoung उसे मिस करेगी, लेकिन Weiyoung तो एकदम सीरियस हो जाती है कि आखिर वो कहाँ जाने वाला है, इसीलिए वो इस बात को मजाक में बदल देता है। जिसके बाद वो सबॉर्डिनेट जाओ से मिलने आता है, जिसका पीछा राजकुमारी भी कर रही थी, और वो उन दोनों को बात करते हुए सुन लेती है, लेकिन फिर पकड़ी जाती है, मगर मिंडे उसे बचा लेता है। जिसके बाद राजकुमारी भी उनसे प्रॉमिस करती है कि वो मिंडे की ट्रू आइडेंटिटी किसी को भी नहीं बताएगी। मिंडे भी उनसे थोड़ा वक्त मांगता है क्योंकि वो ऐसे ही सडनली एकदम से गायब नहीं हो सकता।
चेंगदे जो कि जुनताओ को लाइक करने लगा है, वो बैठकर यही गेसिंग गेम खेलने लगता है कि क्या वो मुझे लाइक करती है या नहीं। तभी Weiyoung भी तुबाजुन से मिलने आती है, जो साथ में मिंडे को भी लेकर आई थी, जिसे दादी ने ही उसकी सेफ्टी के लिए भेजा था। दोनों भी यहाँ साथ में काफी अच्छा समय बिताते हैं। चेंगदे जो कि जुनताओ से बात करना चाहता है, लेकिन जुनताओ उसे जरा भी भाव नहीं देती और हमेशा की ही तरह उनकी लड़ाई भी हो जाती है। इसी बातों ही बातों में उसे पता चलता है कि तुबाजुन चांगले से शादी करने वाला है, इसीलिए जुनताओ सीधा तलवार लेकर तुबाजुन के पास आते हैं और उससे इस बारे में सवाल करते हैं, जिसे सुन मिंडे भी उससे गुस्सा हो जाता है कि आखिर वो Weiyoung को धोखा कैसे दे सकता है। मगर तुबाजुन Weiyoung को यकीन दिलाता है कि वो चांगले से शादी नहीं करेगा, भले ही उसकी माँ उन दोनों के रिश्ते के अगेंस्ट क्यों ना हो, मगर वो उन्हें मना लेगा। Weiyoung भी उस पर भरोसा करती है। तभी उसे खबर मिलती है कि उसकी माँ की तबीयत खराब है, इसीलिए वो तुरंत महल आता है, जहाँ डॉक्टर उन्हें बताते हैं कि उन्हें हार्ट डिजीज है और उन्हें एडवाइस करते हैं कि कुछ भी ऐसा वैसा ना करे जिससे इन्हें तकलीफ हो। कंसर्ट तुबाजुन को चांगले से शादी करने के लिए कहते हैं। Chiyun Nan के पास अब Weiyoung से छुटकारा पाने का एक अच्छा मौका है। वो उसकी शादी किसी दूसरे देश में कराना चाहता है जो कि सीमा पार है, जिनके साथ अभी वही साम्राज्य के संबंध ठीक नहीं चल रहे और इन सबको रोकने के लिए वो मैरिज अलायंस का डिसाइड करते हैं ताकि आगे जाके कोई वॉर ना हो, जिसके लिए जनरल Chiyun Weiyoung का नाम लेता है, क्योंकि वो मिनिस्टर ली की डॉटर भी है और लेडी ऑफ डिस्ट्रिक्ट भी, तो वही इसके लिए सबसे बेस्ट कैंडिडेट है। मगर तुबाजुन इसके लिए मना कर देता है क्योंकि वो Weiyoung से प्यार करता है। भरी महफिल में वो ये बात कर देता है जिसे सुन सभी शॉक्ड हो जाते हैं। तुबाजुन राजा से इसके लिए रिक्वेस्ट करता है, लेकिन सभी Weiyoung को ही भेजने का प्रेशर बनाते हैं और अब खुद मिनिस्टर ली को भी इससे कोई आपत्ति नहीं थी, इसलिए राजा को भी मानना ही पड़ता है। जिसके बाद मिनिस्टर ली भी घर आकर सबको यही बात बताते हैं, जिसे सुन दादी भी टेंशन में आ जाती है क्योंकि वो Weiyoung को वहाँ मरने के लिए नहीं भेज सकती। उन लोगों का क्या भरोसा कि शादी के बाद भी वो लोग अपनी बात पर कायम रहे। Chiyun Nan ने जानबूझकर ये सिचुएशन क्रिएट की ताकि वो Weiyoung से छुटकारा पा सके, जिस वजह से मिंडे और मिनिस्टर ली में भी थोड़ी बहस हो जाती है क्योंकि वो Weiyoung को वहां नहीं भेजना चाहता था, मगर मिनिस्टर ली भी राजा के ऑर्डर के सामने मजबूर थे। तुबाजुन के भी समझ में आ जाता है कि यह सब कुछ जानबूझकर Chiyun Nan ने ही किया है। मिंडे भी यहाँ Weiyoung को ऐसे मुसीबत में छोड़कर जाने से मना कर देता है, इसीलिए कमांडर जाओ भी अब Weiyoung से चिढ़ने लगे हैं क्योंकि वही सभी मुसीबत की जड़ है। तुबाजुन भी यहाँ दिन रात की फिक्र किए बिना ही Weiyoung के लिए राजा से प्लीड करते हुए नील डाउन ही खड़ा रहता है ताकि वो Weiyoung को भेजने का अपना ऑर्डर वापस ले सके।
अब Weiyoung को सीमा पार कराने के लिए यहाँ से ले जाने का टास्क तुबायू को ही दिया जाता है। दूसरी तरफ लियू सांग के भी लोग आते हैं अपने ऑफिसर्स के साथ इस मैरिज सेरेमनी के लिए ब्राइड को लेने के लिए। तुबाजुन भी यहाँ बीमार होकर बिस्तर पकड़ लेता है, लेकिन जैसे ही उसे Weiyoung के जाने की खबर मिलती है वो वहाँ से भाग जाता है। पीछे से राजा भी ये जानकर काफी गुस्सा करते हैं और उसकी इस हरकत के लिए वो ऑर्डर पास करते हैं कि वो दोबारा वापस सिटी में ना लौट पाए। लेकिन हम देखते हैं कि लियू सॉन्ग और उसके लोगों का इरादा कुछ ठीक नहीं था। मैरिज अलायंस तो सिर्फ एक बहाना है, दरअसल वो वही पीपल के साथ वॉर में उतरना चाहते थे, इसीलिए वो Weiyoung का रेप करके सारा इल्जाम तुबायू पे ही डालने का डिसाइड करते हैं ताकि इसी का ही एक्सक्यूज बनाते हुए वो उनके साथ वॉर में उतर सके। लेकिन तभी तुबाजुन भी सही समय पर वहां पहुंचकर Weiyoung को बचा लेता है। तुबाजुन भी ये भांप लेता है कि लियू सांग के लोग वही साम्राज्य में घुस चुके हैं और उनका इरादा युद्ध करना ही है, जिस वजह से अब आसपास के शहरों को उनसे खतरा है। इसीलिए वो Weiyoung को तुबायू के साथ भेजकर खुद ही इस कॉन्स्पिरेंसी का पर्दाफाश करने का डिसाइड करता है। कमांडर जाओ को भी इस बारे में खबर मिलती है कि Weiyoung की जान खतरे में है, लेकिन वो जानबूझकर इस बारे में मिंडे को कुछ नहीं बताते। वो लोग जब वापस जा रहे थे तभी लियू सांग द्वारा उन पर अटैक हो जाता है, इसीलिए तुबायू भी Weiyoung को बचाते हुए उसे वहां से भगा ले जाता है, लेकिन उसे तीर भी लग चुका था। उनसे बचते हुए वो एक घर में आकर छुपने का डिसाइड करते हैं। वो लोग वहां पर भी उनका पीछा करते हुए पहुंच चुके थे, इसीलिए उन्हें एक अंधेरी कोठरी में ही छुपना पड़ता है। इसी बीच हम देखते हैं कि तुबायू को अंधेरे से डर लगता है, क्योंकि बचपन में उनकी सौतेली माँ उन्हें ऐसे ही अंधेरे कमरे में बंद किया करती, इसीलिए वो यहाँ थोड़ा अनकॉन्शियस हो जाता है। मगर Weiyoung जो कि उसके साथ ही थी वह उसे संभालती है। वो वही बेहोश हो जाता है। जब उसे होश आता है वो देखता है कि Weiyoung उसके पास ही है जो उसकी केयर कर रही है और अब उसे भी उसका आसपास होना अच्छा लग रहा था, इसीलिए वो Weiyoung को अपने से दूर जाने से मना कर देता है।